अगर आप पर्केट में बिल्कुल नहीं हो या तो आप ट्रेडिंग जानते हो और करते भी हो I am sure कि आपने कई बार कई जगा से डिस्टो डिवार्ड डेश्ट के बारे में सुनाई होगा तो आज इस वीडियो में हम इसी टोपिक पर बात करेंगे और सीखेंगे कि किस तरह से इसे इस्तमाल करके आप हमेशा प्राफिट में रह सकते हैं So, stay tuned Hey guys, मैं आमित आप सभी का Managed Trading.com के इस YouTube चानल पर सफागत करता हूँ हर रोज की तरह आज भी मैं आप में से एक दोस्त का सवाल लेकि उसे सॉल करने की पूरी कोशिश करूँगा And I hope उसे बागी सबी दोस्तों का फाइदा हो जो टेडिंग सीखना जाते है आज का हमारा सवाल पूछा है मौसिन ने और वह पूछते है Can you make a video on risk to reward ratio? Thank you Mohsin for that wonderful question देखो risk to reward एक बहुत ही simple concept है और हम इसे दो parts में देखेंगे इसके पहले part में हम देखेंगे कि ये risk to reward आखिर होता क्या है और इससे हम अपनी trading की quality कैसे improve कर सकते हैं और इसके दूसरे part में हम actual trades देखेंगे ठीक है? लो आपको मैं एक example देता हूँ इससे पहले ही हम ही टार्गेट और stop loss दोनों already पता तो होंगे ही से हमारी stop loss price है 95 रुपीज और target price है 105 रुपीज अभी अगर मैं entry price से stop loss price को minus कर दू तो जो price हमें मिलेगी उससे हम कहेंगे risk वैसे ही अगर हम target price से entry price को minus करेंगे तो जो प्राइस हमें मिलेगी उसे हम कहेंगे reward मतलब यहाँ पे हमारी risk और reward दोनों के दोनों ही 5 रुपय पर share है मज़े की बात तो यह है कि भले हम इस ratio को risk to reward ratio कहें पर असली में यह reward to risk ratio होता है इस case में हमारी ratio है 1 as to 1 इसका मतलब यह हुआ कि अगर मैं 10,000 रुपय invest कर रहा हूँ तो मैं 5 रुपय पर share के इसाब से 500 रुपय के risk ले रहा हूँ और उसके बदले में 500 रुपय के profit को भी उम्मीद कर रहा हूँ ठीक है तो अब तक हमने देखा कि risk to reward होता क्या है और उसे हम calculate कैसे करते हैं अब हम देखेंगे कि trading करते time यह कैसे काम आती है जिसे हम अपने profits को maximize कर सकते हैं मान लो इसी case में आपकी prediction बिल्कुल सही है और price entry लेने के बाद तुरंट आपकी target price के तरफ बढ़ने लगी है नॉर्मल ओन ऐसा देखते हैं कि जैसे हम profit book कर लेते हैं उसके बाद तुरंट price देजी से और आगे बढ़ने लगती है मान लो जैसे कि बस हमारे trade से बाहर ही निकलने की राह देख रही हो रैट? मगर I promise आगे से आपके साथ ऐसा कभी नहीं होगा हम क्या करेंगे कि यहां मतलब जब ही price 105 को touch करेगी हम profit को तो book करेंगे ही लेकिन पूरी quantity के साथ नहीं पर कुछ percentage के साथ मान लो जब है मैंने total 100 shares buy किये हैं तो यहां हम सिर्फ 50% मतलब 50 share ही बेचेंगे और उसके साथ साथ अपना original stock loss जो की यहां है उसे अपने buying price के थोड़ा नीचे मतलब यहां पर लाके रख देंगे इसे होगा यह कि अगर stock में सही में enough speed है तो price और देजिस से आगे बढ़ेगी और हम अपनी बाकी बची को भी quantity भी बेज देंगे जैसे आप यहां देख सकते हैं प्राइज 105 से सीधा 112 तक पहुची है लेकिन 110 पर ही हमने पूरा profit book कर लिया है इसे कहता है trailing stop loss इसे होता यह है कि जैसे यह से price आगे बढ़ने लगती है हम risk तो उतनी रखते हैं पर 2, 3, 4 गुना तक का profit book कर लेते हैं मतलब हमारा risk to reward automatically 2 as to 1, 3 as to 1 से 4 as to 1 तक stretch होता है अगर यही बात सीधे शब्दों में कही जाए तो अपने risk तो 500 रुपई की होगी पर profit 1500-2000 रुपई तक बढ़ जाएगा है ना amazing अगर आप trading करते समाए इस तरीके को use नहीं कर रहे हो तो believe me आप बहुत सारा profit भी miss कर रहे हो अभी आपके मन में ये सवाल उट रहा होगा कि बात तो सही है लेकिन इसे मैं हमेशा profit में कैसे रह सकता हूँ correct देखो बहुत ही simple है लो हम कोई भी 10 trade लेते हैं जहाँ past trade में loss हुआ है और past trade में profit माद लो यहाँ हमारी risk को tolerate करने की capacity 1000 रुपई की है तो obviously ये जो 5 losing trades है उसमें हर एक trade में हम maximum 1000 रुपई तक का ही loss देखेंगे पर यहाँ profits को हम उससे कई गुना ज़ादा देख सकते हैं तो end of the week जब हमारे 10 trade को देखेंगे तो पाएंगे कि 10 में से past trade में losses होने के बहुजूद भी हम कई ज़ादा profits में हैं मान लो अगर आपकी method इतनी powerful है कि आपको हर 10 trade के पीछे 7 या 8 profitable trade दे रही है तो सोचो end of the month या तो end of the year आपके profits क्या होंगे बस first part में मैं यहीं रुखता हूँ इसके second part में मैं आपको यहीं सब बाते actual charts पर दिखाऊंगा तक कि आपको वो सब बड़े असानी से समझ में आ जाएगा लेकिन अगर आप यहाँ पहली बार आए हो तो मैं चाहता हूँ कि आप मेरी intraday trading strategy वाला वीडियो देख ले जिसके link आपको निचे description box में बें मिल जाएगी जिससे आपको हर रोज profitable trades करने में बड़ी असानी हो जाएगी यह ओपनिंग रेंज ब्रेकाऊट एक ऐसी simple technique है जिसे आप रोजाना दो से तीन गुना तक का risk to reward बड़े असानी से हासिल कर पाऊगे जो चीजे चार्ट पर मैं देखता हूँ आपके साथ share भी करता हूँ इसमें कोई भी सिक्रेट नहीं है बस हमें थोड़ा सामय निकाल कर stock को study करके उनकी एक वास्ट लिस निकालने होगी फिर सवा नौ बजे जैसे मार्केट उपन होता है आपको सिर्फ उनी stock पर नजर रखनी होगी हाँ लेकिन अगर आप रोजाना stock को study करने के लिए time नहीं निकाल पा रहे हो तो आपके लिए मेरे एक छोटी सी service है जिसमें आपको monthly सिर्फ 100 रुपे में इंट्राडे की वो सभी stock की वास्ट लिस हर रोज मिल जाएगी लेकिन अगर आप पार्केट में नए हो तो आपके लिए सिर्फ इतना काफी नहीं होगा इसलिए सुबह 9 के करीब आपको website पर लॉगिंग करना है जैसे मार्केट ख साथ साथ या तो सिर्फ स्विंग टेडिंग करना चाहते हो तो वो भी यहां आपको इसी सर्विस में 100 रुपीज में मिल जाएगे देखो आपके 100 रुपे से मैं आमेर नहीं बन रहा लेकिन अगर आप यह सर्विस ले रहे हो तो आप प्रॉमिस की बाकी सारे मेंबर्स की तरह आप भी अपने अपको प्रॉफिट में पाऊगे इसके लिए करना क्या है बस आपको इस वेबसाइट पर जाना है जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी जैसे ही आप पैमेंट कर दोगे 24 गंटे के अंदर ही आपको आपका यूजर और पासवर्ड पर मिल जाएंगे फिर वही उजने में पासवर्ड से आपको सुबह नौ बजे वेबसाइट पर लॉग इंग करना है तो मिलते है कल सुबह कुछ और प्रॉफिटबली ट्रेटिस के साथ तो थैंक यू गाइस फार लॉट्स सब्पोर्ट एंड कमेंट्स अगर आप यहाँ पहली बार आए हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब करने के लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाए झाल